आइए इस लेक्चर में हम बात करते हैं एक इनपुट आउटपुट इंटरफेस के एग्जाम्पल की। स्क्रीन में जो चित्र दिशाया दिखाया दर्शाया गया है, ये एक इनपुट आउटपुट इंटरफेस का एग्जाम्पल है, जिसमें दो पोर्ट हैं, पोर्ट ए और पोर्ट बी, जो कि रजिस्टर्स हैं। एक कंट्रोल रजिस्टर है और एक स्टेटस रजिस्टर है। इसके अलावा यहाँ पे एक बस बफर है तथा टाइमिंग एंड कंट्रोल यूनिट है। जनरली जितने इनपुट आउटपुट पेरिफेरल डिवाइसेस हैं वो डेटा को सीरियली ट्रांसमिट करते हैं, यानी एक क्लॉक पल्स में एक बिट ट्रांसफर होती है। और जो इन सीपीयू है वो जो रजिस, उसका बस का साइज है, जैसे कि हमने इस एग्जांपल में अभी तक जितना देखा है 16 बिट या 12 बिट के रजिस्टर हैं, उतने बिट एक साथ ट्रांसमिट कर सकता है पैरेलल फैशन में। तो जो इनपुट आउटपुट डिवाइसेस हैं वो सीरियल फैशन में काम करते हैं और सीपीयू पैरेलल फैशन में काम करता है। तो ये बस बफर में यहाँ से इनपुट आउटपुट डिवाइसेस से डेटा पहले सीरियली यहाँ कलेक्ट होता है बस बफर में और यहाँ से एक ही क्लॉक पल्स में पैरेलली ट्रांसमिट हो जाता है, इसलिए यहाँ पे एक बस बफर दिया गया है। और जो ये सीपीयू से इंटरफेस डेटा बस के थ्रू कम्युनिकेट करता है। और इस टाइमिंग एंड कंट्रोल यूनिट की अगर बात करें तो यहाँ पे आर एस ज़ीरो और आर एस वन नाम के दो सिग्नल हैं और ये चिप सेलेक्ट सिग्नल है और यहाँ पे इनपुट आउटपुट रीड और इनपुट आउटपुट राइट सिग्नल है। अगर रीड टाइप का ऑपरेशन है, पेरिफेरल से सीपीयू को रीड टाइप का कोई ऑपरेशन करना है तो ये रीड सिग्नल हाई होगा, अगर राइट ऑपरेशन है तो राइट सिग्नल हाई होगा। इस रजिस्टर सेलेक्ट लाइन की मदद से ये इन चारों रजिस्टर में से किसी एक रजिस्टर को सीपीयू पढ़ सकता है। इस चित्र में पोर्ट ए और पोर्ट बी जो दर्शाए गए हैं ये रजिस्टर्स हैं। तो ये जो पोर्ट है ये इनपुट रजिस्टर की तरह काम भी कर सकता है, आउटपुट रजिस्टर की तरह भी काम कर सकता है। डिपेंड करता है ये इंटरफेस किस डिवाइस का है। अगर ये इंटरफेस किसी आउटपुट डिवाइस का है तो सिर्फ पोर्ट ए आउटपुट मोड में ही काम करेगा, इनपुट मोड में काम नहीं करेगा क्योंकि प्रिंटर इनपुट नहीं ले सकता। इसी प्रकार अगर ये इंटरफेस किसी इनपुट डिवाइस से जुड़ा हुआ है तो पोर्ट ए इनपुट रजिस्टर की तरह काम करेगा, आउटपुट रजिस्टर की तरह काम नहीं करेगा। कोई अगर ऐसा डिवाइस हो जो इनपुट और आउटपुट दोनों का काम करे तो फिर पोर्ट ए और पोर्ट बी से इनपुट या फिर आउटपुट रजिस्टर का काम लिया जा सकता है।
ये कंट्रोल रजिस्टर है और ये स्टेटस रजिस्टर है। मान लीजिए ये एक प्रिंटर का इंटरफेस यूनिट है, तो इस तरह को जो कम्युनिकेशन हो रहा है सीपीयू के सीपीयू से हो रहा है, इस तरफ को ये इंटरफेस इनपुट आउटपुट डिवाइस जिससे ये जुड़ा है उससे कम्युनिकेट कर रहा है। तो मान लीजिए सीपीयू को अगर प्रिंटर से कम्युनिकेट करना है जिसका एक ही इंटरफेस है, तो अभी उसको प्रिंटर को कंट्रोल इंफॉर्मेशन भेजनी है, तो वो प्रोसेसर इस रजिस्टर के थ्रू कंट्रोल इंफॉर्मेशन भेजेगा कि इस प्रिंटर को क्या काम करना है, क्या वो कमांड देना चाहता है। तो और कंट्रोल और एक्चुअली डेटा ट्रांसमिट करने से पहले वो चाहेगा कि वो उस डिवाइस का स्टेटस चेक करना चाहेगा कि क्या वो डिवाइस रेडी है डेटा को ट्रांसमिट या रिसीव करने के लिए, जो कि जो इनपुट आउटपुट डिवाइस इस इंटरफेस से जुड़ा है वो अपना स्टेटस इस स्टेटस रजिस्टर में ट्रांसमिट करता है, जिसको कि सीपीयू पढ़ सकता है और इस स्टेटस रजिस्टर के स्टेटस के हिसाब से वो डेटा को ट्रांसमिट करना शुरू कर सकता है। ये जो कंट्रोल इंफॉर्मेशन है, इससे सारी इंफॉर्मेशन सीपीयू से प्राप्त होती है और सीपीयू इस कंट्रोल रजिस्टर की सेलेक्टेड बिट्स को सेट करके इन पोर्ट ए और पोर्ट बी को इनपुट मोड या फिर आउटपुट मोड में या और भी वैरायटी ऑफ जो मोड्स अवेलेबल हैं उनमें कॉन्फ़िगर कर सकता है। डेटा ट्रांसमिट करने से पहले उस डिवाइस का क्या स्टेटस है जिससे डेटा ट्रांसमिट करना है, वो इस स्टेटस रजिस्टर की किसी स्पेसिफिक बिट को सेट करके जाना जा सकता है जिसे सीपीयू डायरेक्टली पढ़ सकता है, या फिर अगर डेटा ट्रांसमिशन या ट्रांसमिशन के बाद अगर कोई एरर एनकाउंटर होती है तो वो भी इस स्टेटस रजिस्टर में स्टोर हो जाती है। कोई स्पेसिफिक बिट्स होती हैं जो सेट हो जाती हैं जिन्हें सीपीयू कभी भी पढ़ सकता है। जो ये इंटरफेस रजिस्टर है ये सीपीयू से डायरेक्टली ये बाई डायरेक्शनल डेटा बस के थ्रू डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सकते हैं। जैसा कि हम पहले पढ़ चुके हैं कि प्रोसेसर जिस भी इनपुट आउटपुट डिवाइस से उसे कम्युनिकेट करना है उसका एड्रेस एड्रेस बस में यहाँ ट्रांसमिट कर देता है। इस इंटरफेस यूनिट में एड्रेस डिकोडर लगे रहते हैं, जिसका भी एड्रेस इस एड्रेस बस में प्रोसेसर ट्रांसमिट करता है उस इनपुट आउटपुट डिवाइस का इंटरफेस इंटरफेस और इनपुट आउटपुट डिवाइस के बीच में जो डेटा का लिंक है, ये बस है, इसे इनेबल कर देता है। इसे ही हम चिप सेलेक्ट कहते हैं। तो चिप सेलेक्ट लॉजिक उसी डिवाइस का इनेबल होगा जिसका एड्रेस प्रोसेसर ने इस एड्रेस लाइन में ट्रांसमिट किया है, बाकी सबका चिप सेलेक्ट जीरो होगा।
यही यही यहाँ पे इस टेबल के माध्यम से समझाया गया है, यानी कि ये चिप सेलेक्ट लॉजिक जिस इंटरफेस यूनिट का वन होगा, वही इंटरफेस एक्टिव होगा। यहाँ पे आप इस टेबल में देख रहे हैं, अगर ये चिप सेलेक्ट सिग्नल ज़ीरो है तो इस रजिस्टर सेलेक्ट ज़ीरो और रजिस्टर सेलेक्ट वन इस सिग्नल का कोई भी सिग्निफिकेंस नहीं है और ये सब हाई इंपिडेंस स्टेट में है। डेटा बस जो है हाई इंपिडेंस स्टेट में है। जब ये चिप सेलेक्ट लॉजिक वन है, तभी इस रजिस्टर सेलेक्ट ज़ीरो और रजिस्टर सेलेक्ट वन की मदद से आप port A, port B, control register या स्टेटस रजिस्टर को सीपीयू पढ़ सकता है। जब आर एस ज़ीरो और आर एस वन की वैल्यू ज़ीरो ज़ीरो है तो वो पोर्ट ए को सेलेक्ट कर रहा है, ज़ीरो वन में पोर्ट बी को, वन ज़ीरो में कंट्रोल रजिस्टर को और वन वन में स्टेटस रजिस्टर को। जनरली जो ये register select R S zero और आर एस वन लाइन है, ये एड्रेस बस की मोस्ट लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट्स होती हैं, यानी कि शुरू की जो ज़ीरो और वन बिट है एड्रेस रजिस्टर की, उससे कनेक्टेड होती है। तो CPU in register select line की मदद से किसी भी रजिस्टर को सेलेक्ट कर सकता है और रीड या राइट लाइन की मदद से उस रजिस्टर के कंटेंट को पढ़ सकता है या फिर उसमें कंटेंट को लिख सकता है। तो हमने इस वीडियो में देखा कि किस प्रकार एक इंटरफेस यूनिट काम करता है। धन्यवाद।